हेलो साथियों, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, रोज की तरह आज भी हम आपके लिए लेकर आए अट्ठारह जनवरी 2021 के शैक्षिक समाचार लेकर। काफ़ी अच्छे शैक्षिक समाचार आपको बता दूं साथियों कि आज हिंदी के प्रख्यात महान कवि हरिवंश राय बच्चन, जो कि अमिताभ बच्चन के पिताश्री थे, उनका आ, आज पुण्यतिथि दिवस है। ठीक है साथियों, तो उनकी पुण्यतिथि दिवस पर उनके जो मुंबई में उनकी डेथ हुई थी साथियों 18 जनवरी 2003 को। तो साथियों, उनके जो अनमोल विचार हैं, उनके जो बोल हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ। जीवन की राह वो सिखा के गए हमें साथियों, किस तरह से जीना है, तो जरा सुनेगा साथियों, ठीक है, सुनिएगा। जिंदगी में फूल बनकर मत जियो, जिंदगी में फूल बनकर मत जियो, जब खिलोगे तो बिखर जाओगे, जब खिलोगे तो बिखर जाओगे। जिंदगी में जीना है तो पत्थर बन के जियो, जब तरासे जाओगे तो खुदा बन के निकलोगे। जी हाँ, बिल्कुल साथियों, जो साथी मेरे भाई बहन हैं वो समझना चाहते हैं, वो इसी बोल के हिसाब से समझ सकते हैं कि हमें किस तरह से एक दूसरे का साथ देना है और किस तरह से जीवन जीना है। ठीक है साथियों, उम्मीद करता हूँ कि आप समझ चुके होंगे। जैसा कि आपको पता है, न्यूज़ की प्रामाणिकता, अनुशासन एवं राजस्थान का सबसे अनुभवी एडमिन प्रणाली हमारी पहचान है। ठीक है साथियों, तो आगे बढ़ते हैं अपने शैक्षिक समाचार की ओर। कोटा, छात्रों का आना जारी, विद्यार्थियों से आबाद होगी शिक्षा की काशी, खुलेंगे स्कूल व कोचिंग। नौ माह सत्ताईस दिन बाद स्कूल खोल रहे हो या बच्चों को स्कूल भेज रहे हो, होशियार, खुल रहे स्कूल, खबरदार न हो भूल। प्राध्यापक संस्कृत शिक्षा परीक्षा 2018 की काउंसलिंग आज से, नवज्योति अजमेर। शिक्षकों के कौशल को मिलेगा विद्यार्थियों को फायदा। ठीक है, अजमेर। कल से मतलब आज से खुलेंगे शैक्षिक संस्थान, स्कूल कॉलेज में किए इंतजाम, हर जगह सैनिटाइजर, स्टैंड सिटिंग में डिस्टेंस। ठीक है साथियों, सेवा चयन बोर्ड इस्तीफा दिया, तत्काल मंजूर, सरकार थी नाराज, परीक्षाओं में फेल, जाटावत विदा। ठीक है साथियों, विवाह पंजीकरण प्रक्रिया होगी आसान, जन्म रजिस्ट्रेशन की अवधि बढ़ेगी। जयपुर, मुख्यमंत्री ने दिए संशोधन प्रस्तावों को मंजूरी। जिला कलेक्टर आशीष मोदी ने जारी किया आदेश, अधिकारी करेंगे स्कूलों का निरीक्षण, कोविड की गाइडलाइन की पालना का लेंगे जायजा। जैसलमेर एसडीएम ने 12 अधिकारियों को अवलोकन के लिए लगाया है जैसलमेर। आरक्षित वर्ग में तीखी प्रतिक्रिया, चयन बोर्ड के अध्यक्ष बी एल जाटावत का इस्तीफा। जयपुर, केस जमा करना हो या बनवाना हो ड्राफ्ट, अब घर बैठे ही होंगे सारे काम। न्यू दिल्ली। कोटा के कोचिंग में लौटी रौनक, स्कूल कॉलेज भी खुलेंगे। कोटा। शिक्षक करेंगे ऑनलाइन शिक्षण कार्य का बहिष्कार, मरुधर हिंद श्याम कुमार बघेल की ये न्यूज़ रिपोर्ट है। स्कूल तैयार, अभिभावक अभी भी असमझ में भेजे या नहीं भेजे, दस माह से बंद पड़े स्कूल आज से खुलेंगे। ठीक है साथियों, स्कूलों में एक साथ चलेगी ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लासेस, बच्चों को स्कूल भेजने पर पेरेंट्स संशय में हैं। राज्य में करीब दस महीने बाद कक्षा नौ से बारह तक के स्कूल आज से खुल रहे हैं अठारह जनवरी। ठीक है साथियों, मुख्यमंत्री के निर्देश प्रदेश में प्रशासनिक अफसर नज़दीकी स्कूल की विजिट करेंगे। जयपुर, अब क्लास में पंद्रह से बीस बच्चे बैठेंगे, ऑनलाइन व ऑफलाइन क्लास साथ चलेगी। ठीक है साथियों, कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन की पालना के साथ आज से खुलेंगे शिक्षण संस्थान, नहीं होगी प्रार्थना सभा, खेल इत्यादि प्रतिबंध किए गए हैं। ठीक है साथियों, बूंदी अभिभावकों ने समझे नियम, स्कूलों को मिले सुझाव, आज से स्कूलों में पढ़ाई की तैयारियां, नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थी आएंगे, कोरोना से डरे नहीं, कोरोना से लड़े, अभिभावक से आग्रह बच्चों को विद्यालय भेजे। मसूदा विद्यालय कार्य अवधि में की गई बढ़ोतरी, अव्यवहारिक वापस लेने की मांग। डूंगरपुर आज से शुरू होंगे विद्यालय, विद्यार्थियों एवं अभिभावकों ने की तैयारियां। फलौदी व्हाट्सएप यूजर्स को स्टेटस के जरिए दे रहा नई प्राइवेसी पॉलिसी की जानकारी, प्राइवेसी पॉलिसी से जुड़े भ्रम को दूर करने की कोशिश। साथियों, मैंने कल भी आपको बताया था कि मेरे खुद व्हाट्सएप पे मुझे स्टेटस आई थी व्हाट्सएप की। ठीक है, तो जयपुर चार इमेज की शेयर की है, ठीक है, चार इमेज के जरिए शेयर की है, वो बता रहे हैं अपना ये तरीका, ठीक है, ये तरीका अपनाया उसने, ठीक है। तो आप देख लीजिए स्क्रीनशॉट लेकर। सब कुछ ठीक रहा तो फरवरी में छठी से आठवीं तक के स्कूल खुल जाएंगे। प्रदेश में नौवीं से बारहवीं के बच्चे आज से आ सकेंगे स्कूल। जयपुर में बड़े स्कूलों में एक साथ होगी ऑफलाइन ऑनलाइन क्लास। बच्चों को स्कूल भेजने पर पेरेंट्स की हाँ और ना। जयपुर, ठीक है साथियों, बच्चों की छात्रवृत्ति समय पर पहुंचने के प्रयास जारी है, निदेशक जी कह रहे हैं। झुंझुनू से रिपोर्ट है ये। अभ्यर्थी आज से जमा करा सकेंगे शैक्षणिक दस्तावेज अजमेर। ठीक है साथियों, शैक्षणिक दस्तावेज जो है वो जमा करा सकेंगे स्कूल में। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड रामाशी बो की जब बात करें साथियों आरबीएसई की, तो दसवीं बारहवीं परीक्षा के लिए आवेदन की अंतिम तिथि जो है आज है। अब तक 21 लाख स्टूडेंट कर चुके हैं अप्लाई। अजमेर संस्कृत राज्यसभा में पांचवी सर्वाधिक उपयोग वाली भाषा नई दिल्ली। स्कूल को पूर्ववत जारी रखने की मांग को लेकर चौहान प्रभारी मंत्री भाटी से मिले सादुल शहर सादुलपुर। ठीक है साथियों, फरवरी में खुल सकते हैं छठी से आठवीं तक के स्कूल बीकानेर। प्राध्यापक संस्कृत शिक्षा परीक्षा 2018 की काउंसलिंग आज से अजमेर। आज से खुल रहे स्कूल, संयुक्त विभाग संघ रखेगी निगरानी। ठीक है, लापरवाही बरती तो स्कूल के खिलाफ करवाएंगे एफआईआर दर्ज। बनाई पांच सदस्यीय टास्क फोर्स, जाएंगे स्कूलों की व्यवस्था देखने। जयपुर नौ मास नो एंट्री, कक्षा नौ से बारहवीं के विद्यार्थी आएंगे, दस माह बाद आज फिर से खुलेंगे स्कूल। ठीक है साथियों, बोर्ड परीक्षा के लिए आवेदन की आज अंतिम तिथि है। ठीक है साथियों, तो जो भी दसवीं बारहवीं की जो भी विद्यार्थी हैं वो बोर्ड परीक्षा उनके बोर्ड फॉर्म में वो भरे जा रहे हैं, आज लास्ट डेट है। ठीक है साथियों, तृतीय श्रेणी शिक्षकों के स्थानांतरण भी करे सरकार, मुख्यमंत्री एवं शिक्षा मंत्री के नाम राजाखेड़ा विधायक को दिया ज्ञापन। प्रदेश में नौवीं से बारहवीं तक के स्कूल आज से खुलेंगे। जयपुर में स्कूलों में एक साथ चलेगी ऑफलाइन ऑनलाइन क्लासेस। बच्चों को स्कूल भेजने पर पेरेंट्स संशय में, मुख्यमंत्री के निर्देश। प्रदेश में प्रशासनिक अफसर नजदीकी स्कूल की विजिट करेंगे। जयपुर। तो साथियों, उम्मीद करता हूं कि आज 18 जनवरी 2021 के जो शैक्षिक समाचार हमारे द्वारा राजस्थान से लिए गए थे आपको काफ़ी अच्छे लगे होंगे साथियों। तो साथियों, उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छे हैं ये। जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, YouTube channel Kiran online study को सब्सक्राइब कर दीजिए। और आज हो चुका आगाज रण का आप संघर्ष जारी है साथियों। इसी के साथ 18 जनवरी के दिन की आप सभी को हार्दिक मंगल कामनाएं देते हैं साथियों। ठीक है, उसका ये दिन है आपका वो अच्छे से बीते। ठीक है साथियों, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू साथियों।